हेलो फ्रेंड्स, मैं सी रेनू सिंकल और आप देख रहे हैं law wallet. जब से इनकम टैक्स का न्यू पोर्टल आया है income tax dot G O V dot in, तब से हम और आप सभी कोई ना कोई टेक्निकल GLITCHES वहाँ पे फेस कर रहे हैं। इवन लास्ट ईयर की I T R V भी डाउनलोड नहीं हो पा रही, तो कुछ कंप्लेन करते हैं कि प्रोफाइल भी अपडेट नहीं हो पा रहा, कुछ कंप्लेन करते हैं कि 10-10 मिनट तक लॉगिन ही नहीं कर पाते, एंड सो ऑन। इसी तरह के टेक्निकल GLITCHES को देखते हुए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से मीन्स मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से 14 जून और 15 जून को दो PRESS RELEASE आई हैं। उन्हें जानने के लिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक जुड़े रहिएगा। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल law wallet सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। 14 जून को जो PRESS RELEASE आई है उसका हेडिंग है relaxation in electronic filing of income tax form 15 CA और 15 CP। जब भी हमें फॉरेन रेमिटेंसेस करने होते हैं तो ऑथराइज्ड डीलर को एक कॉपी जाती है form 15 ca की और CA के certificate in form 15 cb जहां भी रिक्वायरमेंट होती है उसकी एक कॉपी हमें सबमिट करनी होती है ऑथराइज्ड डीलर को, पर उससे पहले उसे इनकम टैक्स के पोर्टल पर अपलोड करना पड़ता है और वो कैसे, इलेक्ट्रो-, इलेक्ट्रॉनिकली। पर जब से हमारा न्यू पोर्टल income tax dot G O V dot in आया है तो टैक्स पेयर को उसे इलेक्ट्रॉनिकली फाइल करने में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं। इस बात को ध्यान रखते हुए ये डिसाइड किया गया है कि 15 CA और 15 CB को मैनुअली भी ऑथराइज्ड डीलर के पास फाइल किया जा सकता है। कब तक? थर्टींथ जून तक, 30 जून तक। ऑथराइज्ड डीलर को एडवाइस की गई है कि आप इस फॉर्म को 30 जून तक मैनुअली एक्सेप्ट कर ले फॉरेन रेमिटेंसेस के लिए, और जैसे ही income tax portal पे GLITCHES ठीक हो जाएगा वहां पर इन फॉर्म्स को फिर से अपलोड करने की फैसिलिटी दे दी जाएगी ताकि आपके उससे एक यूनिक DIN यानी कि डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट कर सके। मीन्स ऐसा नहीं है कि मैनुअल फाइल हो गया है तो कंप्लायंसेस खत्म हो गए हैं। जैसे ही पोर्टल से वो इश्यूज हमारे कंप्लीट ठीक हो जाएंगे उसके बाद हमें इन इन फॉर्म्स को अपलोड करना होगा और उससे हमारे पास एक डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट होगा। इस PRESS RELEASE का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और हमारी वेबसाइट lawwallet.in दोनों जगह आपको मिल जाएगा। अब देखते हैं second press release. Next press release issue हुई है फिफ्टींथ जून को। इस PRESS RELEASE के अकॉर्डिंगली ट्वेंटी सेकेंड जून को, 22 जून को फाइनेंस मिनिस्ट्री infosys के साथ एक मीटिंग हेल्ड कर रही है। किस चीज़ के लिए? जो new income tax portal है जो उसमें इश्यूज आ रहे हैं। क्या लिखा है इस PRESS RELEASE में? Senior officers of finance minister will hold an interactive meeting.
एक इंटरेक्टिव मीटिंग हेल्ड की जाएगी 22 जून को 11 बजे से लेकर 1 बजे तक infosys के साथ, जो new income tax portal पे इश्यूज एंड glitches आ रहे हैं। इसमें ना सिर्फ सीनियर ऑफिसर्स होंगे बल्कि आईसीआईए के means institute of chartered accountant के मेंबर्स भी होंगे, कंसल्टेंट भी होंगे और टैक्स पेयर भी होंगे, मीन्स वो भी इस इंटरेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। जो न्यू इनकम टैक्स का पोर्टल है इसमें बहुत सारे इश्यूज टैक्स पेयर मैनेज कर रहे हैं, झेल रहे हैं, बहुत इनकन्वीनियंट हो रही है। नंबर ऑफ रिटर्न प्रेजेंटेशन भी मंगवाई गई है, क्या प्रॉब्लम्स है, क्या डिफिकल्टीज है इस पोर्टल के लिए। और infosys के रिप्रेजेंटेटिव वहाँ प्रेजेंट होंगे क्वेरीज के आंसर देने के लिए, इश्यूज को क्लेरिफाई करने के लिए और receive input on working of portal to remove glitches and sort out issues faced by tax payer. तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि 22 जून तक हमें शायद कुछ इश्यूज फेस करते रहने पड़ेंगे income tax portal पर, और 22 जून के बाद शायद हमारा इनकम टैक्स का न्यू पोर्टल शायद थोड़ा प्रॉपरली डील करने लगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आज की यहीं तक। इससे पहले फ्रेंड्स मैं आपके साथ और वाइंड अप करने से पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि जो हमारी law wallet की वेबसाइट है उस पर बहुत अच्छे आर्टिकल्स और बहुत ही सिंपल इजी लैंग्वेज में related to every law means criminal, civil, GST, income tax, divorce, marriage, आप कोई भी एक्ट उठाइए, हर एक्ट से रिलेटेड वहाँ पे आपको आर्टिकल्स मिलेंगे जिसको आप पढ़ के अपनी नॉलेज इन्हांस कर सकते हैं। Thank you, that's all for today.